भूगोल एक परिचय। भूगोल शब्द का अंग्रेजी पर्याय Geography है, जो ग्रीक भाषा के दो शब्दों जियो और ग्राफी के मेल से बना है। यानी Geography का अर्थ हुआ पृथ्वी का वर्णन, क्योंकि जियो मतलब पृथ्वी, ग्राफी मतलब वर्णन। विश्व में सर्वप्रथम यूनानियों ने भूगोल का नामकरण कर इसे विषय या सब्जेक्ट के रूप में व्यवस्थित रूप प्रदान किया था। हिकेटियस को भूगोल का जनक या पिता माना जाता है। हिकेटियस याद रखना, सर्वप्रथम हिकेटियस ने अपनी पुस्तक जैस पेरोडियस जैस पेरिडियस में यानी पृथ्वी के वर्णन में भौगोलिक तत्वों का क्रमबद्ध समावेशन किया था।
जेस्पेरिटिव्स।
इरेटोस्थनीज नामक विद्वान ने सर्वप्रथम भूगोल के लिए जियोग्राफिया शब्द का प्रयोग किया, जो अंग्रेजी के Geography के रूप में व्यवहार में हुआ आया। इरेटोस्थनीज लिखित ग्रंथ ज्योग्राफिया में गणितीय भूगोल मैथमेटिकल Geography का विकास किया गया था। इरेटोस्थनीज को व्यवस्थित भूगोल का जनक भी कहा जाता है। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को आधुनिक या वर्तमान भूगोल का जनक कहते हैं। किसको? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को। पोलिडीनियस को भौतिक भूगोल फिजिकल Geography का जनक माना जाता है। हेरोडोटस को ऐतिहासिक भूगोल का जनक माना जाता है। हेरोडोटस याद रखना है आपको, ऐतिहासिक भूगोल का जनक माना जाता है। ब्लाश, ब्लाश को मानव भूगोल का जनक माना जाता है। सर्वप्रथम एनेक्सिमेंडर ने विश्व के मानचित्र को बनाया या उसका माप का आ, मापक पर बनाया था, विश्व मानचित्र को बनाया था। 19वीं शताब्दी में अध्ययन के लिए एक स्वतंत्र विषय के रूप में भूगोल को मान्यता मिल गई थी। मनुष्य और पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन के रूप में भूगोल का विकास 20वीं शताब्दी में शुरू हुआ। तब इसकी दो विचारधारा प्रमुख रूप से सामने आई। पहली थी संभववाद या संभव्यवाद, पॉसिबिलिज्म, और दूसरी थी निश्चयवाद, डिटरमिनाइंस। संभववाद विचारधारा के समर्थक भूगोलवेत्ताओं में एस के फ्रेवे और वाइल्ड डी ला ब्लाश, किसी काम के नहीं है ये। संभववाद के अनुसार मनुष्य अपने पर्यावरण में परिवर्तन करने में समर्थ है, वह प्रकृति प्रदत्त अनेक संभावनाओं का अपनी इच्छानुसार उपयोग कर सकता है। परंतु इसके विपरीत एक विचारधारा निकल के आई, निश्चयवाद। निश्चयवादी विचारधारा के समर्थक में भूगोलवेत्ता थे हिटिंगटन, एलन सैमुअल, रिटर, रेंजजेल आदि। नवीन निश्चयवाद का संस्थापक जो है भूगोलवेत्ता रेंटजेल को माना जाता है। निश्चयवाद के अनुसार मनुष्य के समस्त कार्य पर्यावरण द्वारा निर्धारित होते हैं। क्या कहना है इसका? मनुष्य के समस्त कार्य पर्यावरण द्वारा निर्धारित होते हैं, अतः उसे कुछ करने की स्वतंत्रता कम ही है, वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता, सब पर्यावरण द्वारा निर्धारित है। भूगोल के संबंध में महत्वपूर्ण परिभाषा है। आर्थर होम ने एक परिभाषा दी है कि भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव में रहने का स्थान है। यह आर्थर होम की परिभाषा है।
क्लेंडिम टॉलमी ये कहते हैं भूगोल पृथ्वी की झलक को स्वर्ग में देखने वाला आभा आभायमान विज्ञान है। स्ट्रेबो, स्ट्रेबो एक इतिहासकार भी है, ये कहते हैं भूगोल एक ऐसी स्वतंत्र विषय है जिसका उद्देश्य लोगों को विश्व, भूमंडल, आकाशीय पिंडों, स्थल, महासागरों, जीव जंतुओं, वनस्पतियों, फलों तथा भूधरातल के सभी क्षेत्रों में देखी जाने वाली प्रत्येक अन्य वस्तु का ज्ञान प्राप्त करना है। बहुत बड़ी विस्तृत परिभाषा है इनकी। कार्ल रिटर, ये कार्ल रिटर वही है जिन्होंने निश्चयवाद के अंदर भी सपोर्ट किया था। कार्ल रिटर, भूगोल वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी को एक स्वतंत्र ग्रह के रूप में मान्यता देते हुए उसके समस्त लक्षणों, घटनाओं एवं उनके अंतः संबंधों का अध्ययन किया जाता है। वॉन रिचथोफेन, भूगोल में पृथ्वी तल के विभिन्न क्षेत्रों का अध्ययन उनकी समग्र विशेषताओं के आधार पर किया जाता है। इस प्रकार की विभिन्न परिभाषाएं अभी किसी काम की नहीं है ये। नेक्स्ट, भूगोल की दो प्रमुख शाखाएं हैं, एक भौतिक भूगोल और एक मानव भूगोल। तो हम पढ़ने वाले हैं अब भौतिक भूगोल। अगर भौतिक भूगोल की बात करें।